Good morning to all my dear students. तो एक महीने की पढ़ाई करते करते अब वक्त आ गया है आपके समर वेकेशन का, यानी गर्मियों की छुट्टियों का। तो गर्मियों की छुट्टियों में आप लोग खूब खेलिए, लेकिन खेलने के साथ साथ थोड़ी सी पढ़ाई भी करनी है, यानी दिया गया होमवर्क भी करना है। यह होमवर्क भी आपको खेल खेल के साथ ही करना है। तो पहले मैं आपको बता दूं आपका होमवर्क आप किस तरह से करेंगे। देखिए, पहला आपको दिया गया है पांच घर के अंदर खेलने वाले खेलों के चित्र चिपकाइए। तो यहाँ पे आपको देखिए इस तरह से आपको मैंने बॉक्स बनाए हैं, आपको अपने हिसाब से डेकोरेट करके या जैसा आपको अच्छा लगे उस तरह से आपको पांच ऐसे चित्र खेलों के चित्र चिपकाने हैं जो घर के अंदर खेले जाते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच। ओके। अगला प्रश्न, घर के बाहर खेलने वाले खेलों के चित्र, तो उनको भी इस तरह से आप जो आउटडोर गेम्स हैं आप उनको चिपका सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से पाँच पाँच इंडोर और आउटडोर गेम्स के पिक्चर्स आपको चिपकानी है। अब अगला प्रश्न है पारिवारिक रिश्तों के नाम, यानी आपको पारिवारिक रिश्तों के, यानी जो आपके फैमिली रिलेशन है, जैसे दादा दादी, मम्मी पापा, भाई बहन, उनके नाम इस तरह से मैंने लिखे हैं। आपको यहाँ इंग्लिश में लिखने हैं और एक साइड हिंदी में लिखने हैं, दूसरी तरफ इंग्लिश में लिखने हैं। जैसे देखिए दादाजी यानी ग्रैंडफादर, दादी जी ग्रैंडमदर, इसी तरह नाना जी, नानी जी, माता पिता, भाई बहन, सबके रिलेशन आपको लिखने हैं। अगला होमवर्क है जो अलग है उस पर गोला लगाइए, यानी इस तरह से सर्कल लगाना। कैसे, देखिए यहाँ पे लिखा है जो सब्जी नहीं है। अब यहाँ पे हम दिए गए शब्दों को पढ़ेंगे, अदरक, अजगर, कटहल, परवल। तो इनमें से क्या सब्जी नहीं है? देखिए अदरक सब्जी है जो कि दवाई के काम में भी आती है। अजगर, अजगर एक जानवर है, रेंगने वाला प्राणी है, सांप की प्रजाति का है, तो यानी अजगर सब्जी नहीं है। इस तरह से हम उस पर गोला लगाएंगे। इसी तरह जो बर्तन नहीं है, जिसको पी नहीं सकते, जिसमें रह नहीं सकते और जो वाहन नहीं है, तो इस तरह से आप जो अलग हैं उन पर गोला लगाएंगे।
तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यह है आपका गर्मी की छुट्टियों के लिए होमवर्क, हॉलीडे होमवर्क, जो मज़ेदार है, आप खेल खेल के कीजिए। और गर्मी छुट्टियां बिताने के बाद हम लोग फिर मिलेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।